उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। इन सीटों पर 13 नवंबर को वोटिंग होनी है और 23 नवंबर को चुनाव के परिणाम भी घोषित हो जाएँगे। अब इन नौ सीटों में प्रयागराज की फूलपुर विधानसभा सीट भी चर्चा में है। इस सीट के इतिहास और जाति समीकरण क्या कुछ इस वीडियो में आपको हम बताएँगे, तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak, मैं आपके साथ सरिता तिवारी। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में फूलपुर विधानसभा सीट है और इसी नाम से यानी फूलपुर लोकसभा सीट भी है। 2022 की विधानसभा चुनाव में भाजपा के प्रवीण सिंह पटेल यहां से चुनाव जीते थे। वहीं 2000 2024 के चुनाव में भाजपा ने उन्हें फूलपुर लोकसभा सीट से प्रत्याशी बना दिया। प्रवीण पटेल यहां से चुनाव जीत गए और अब सीट पर उपचुनाव होना है। इस सीट पर पिछले हम परिणामों की बात करें तो विधानसभा के 2022 के चुनाव में दो लाख छियालीस हजार पाँच सौ अट्ठासी कुल वोट पड़े थे, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी यानी प्रवीण पटेल को एक लाख तीन हजार पाँच सौ सत्तावन वोट मिले थे। वहीं सपा के मुस्तफा सिद्दीकी को एक लाख आठ सौ पच्चीस वोट पाकर वो दूसरे स्थान पर थे। वहीं बहुजन समाज पार्टी के रामतौलन यादव तैंतीस हजार छत्तीस वोट पाकर तीसरे स्थान पर रहे। हालाँकि सपा और बीजेपी के कैंडिडेट में जीत का अंतर बहुत ज्यादा नहीं था। वहीं 2017 में भी प्रवीण पटेल ही जीते और 2012 में सपा के कैंडिडेट मंसूर आलम इस सीट पर जीत हासिल किए थे। आइए अब बात करते हैं सीट पर सपा, बसपा, बीजेपी और आजाद समाज पार्टी ने किससे मैदान में उतारा है। समाजवादी पार्टी ने मुस्तफा सिद्दीकी को मैदान में उतार दिया है। मुस्तफा सिद्दीकी समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी तीन बार यहां से विधायक रह चुके हैं। वे 2002 से 2012 तक सोना विधानसभा सीट से विधायक चुने गए। इसके बाद 2017 में प्रतापपुर विधानसभा सीट से ये विधायक बने। साल 2022 के चुनाव में वो फूलपुर से चुनाव लड़े, लेकिन 2775 वोटों से वो हार गए थे। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने जितेंद्र कुमार सिंह को मैदान में उतार दिया है। वहीं बीजेपी ने अभी तक प्रत्याशी की घोषणा नहीं की है। वहीं आजाद समाज पार्टी ने भी अपना प्रत्याशी उतार दिया है। उन्होंने शाहिद अख्तर खान को चुनावी मैदान में उतारा है। आइए अब समझते हैं सीट के जातीय समीकरण क्या है। इस सीट पर अकेले ओबीसी वोटर्स ही करीब 43 प्रतिशत हैं, जनरल 25 प्रतिशत हैं, मुस्लिम 15 प्रतिशत हैं और एससी 18 प्रतिशत हैं। माना जा रहा है कि बीजेपी इस विधानसभा सीट पर सबसे बड़ी कुर्मी और पटेल बिरादरी का उम्मीदवार मैदान में उतारेगी, क्योंकि बीजेपी इस सीट पर पटेलों को नजरअंदाज नहीं कर सकती। बता दें कि फूलपुर लोकसभा सीट से 2014 में खुद डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य सांसद का चुनाव जीत चुके हैं और अब फूलपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव को लेकर केशव प्रसाद मौर्य को ही यहां से प्रभारी बनाया गया है। साथ ही चुनाव से पहले सीएम योगी आदित्यनाथ भी फूलपुर का दौरा कर चुके हैं और साथ ही सभाएं वहां पर कर चुके हैं। प्रयागराज जिले में ये सीट है और प्रयागराज में जनवरी से शुरू होने जा रहे महाकुंभ को देखते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ खास तौर पर इस सीट पर फोकस बनाए हुए हैं। कहा जा रहा है कि फूलपुर सीट पर ओवैसी और पल्लवी पटेल की पीडीएम भी फूलपुर पर प्रत्याशी उतारने की तैयारी में और ऐसे में इस सीट पर चुनावी गणित काफी बिगड़ने वाला है। तो ये थी फूलपुर से हमारे संवाददाता आनंद राज की रिपोर्ट। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।